हेलो नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है हमारे इस चैनल पर। आज हम बात करेंगे तीसरे पार्ट के बारे में। यहाँ पर हम व्यंजन संधि सीख रहे थे। कल हमने व्यंजन संधि के बहुत से रूलों पर बात की और आज हम उनके आगे जो नेक्स्ट रूल हैं उन पर बात करेंगे। ठीक है दोस्तों, कोई गलती हो तो माफ़ी चाहूँगा। आपने, मुझे उम्मीद है आपको वर्गीय व्यंजन, अंतस्थ व्यंजन और उसमें व्यंजन याद हो गए होंगे पहले दो वीडियो देखकर, तो आज मैं वो नहीं लिखने वाला हूँ। आज सीधे हम रूल पर चर्चा करेंगे। ठीक है दोस्तों, चलिए शुरुआत करते हैं आज हम हमारे रूल नंबर पहले पर। दोस्तों जो हमारा पहला रूल है वो हमारा ये कहता है कि ए और आ के अलावा कोई भी स्वर है, यानी क्या है, ए और ए, ए और आ, ए और आ के अलावा अलावा कोई भी स्वर, कोई भी स्वर है, ए और अलावा के कोई भी स्वर है, यानी अगर हम कहें उसके साथ दंत्यस्कार आए, दंत्यस्कार का कौन सा स क्या आए, इनके साथ कोई भी स्वर हो और इसके साथ ये आ जाए, इसे कहते हैं हम दंत्य। ठीक है दोस्तों, दंत्यस्कार या ये लिखने की आवश्यकता ही नहीं है। तो ये किसमें बदल जाएगा, मूर्धन्यस्कार में बदल जाएगा। किसमें बदल जाएगा दोस्तों, मूर्धन्यस्कार के अंदर ये बदल जाएगा। जैसे कि अगर हम उदाहरण के तौर पर देखें तो हमारा पहला उदाहरण मैं लेता हूं, एग्जाम्पल अभिषेक। अभिषेक नाम तो आपने पढ़ा होगा या देखा भी होगा, ठीक है। यानी क्या कहते हैं, अभिषेक नाम को अगर आप संधि में तोड़ोगे तो इस रूल के अकॉर्डिंग आप तोड़ सकते हो। कैसे, आप देखिए क्या नाम है, अभि, और यहाँ क्या है, सेक। आपको पता होना चाहिए कि से किससे बना है, से किससे बना है, इस से। तो क्या लिखोगे, अभियोग, अभियोग सेक। ठीक है दोस्तों, तोड़ना कैसे था, ठीक है, समझ में आया। अब हमारा क्या, ए अलावा, ए और आ के अलावा कोई भी स्वर, तो देखो कैसे, ए को तोड़ा, फिर भ को तोड़ा, इसमें निकली छोटी ई, प्लस निकला स, ठीक है, प्लस क्या निकला, स निकला ना, और आगे मात्रा किसकी है, एक ही है, ठीक है, आगे इस मात्रा किसकी है, एक ही है ना। आप ऐसा, चलो ये इसके ऊपर ही लगा देता हूं, आपको कोई जरूरत ही नहीं है। यही शब्द है दोस्तों, ई और स देखना है, क्या है ई और स, तो कोई भी स्वर है ए और आ को छोड़कर, यहां पर है हमारा स। अब जोड़ दो ए, और अब आपको क्या जोड़ना है, देखो यहां दूसरी लाइन में ए है, भ है, ई है। अब ई हो तो इस स का क्या बनता है, ये स बन जाता है, क्या बन जाता है, ये स बन जाता है। ऊपर है मात्रा प्लस क, अब देखो, अब इसको जोड़ो ए, फिर फिर क्या आएगी ई की मात्रा, ये लो ई छोटी की मात्रा ये होती है, भी और फिर सेक। ये था हमारा दोस्तों अभिषेक नाम, ठीक है। ये हमारा क्या था? अभिषेक नाम था। जैसे कि एक मैं उदाहरण लेता हूं विषम, कुछ एक उदाहरण है हमारे सामने। अगला उदाहरण है विषम। एक उदाहरण है अभिषिक्त। कुछ उदाहरण है हमारे, मैं एक दो और करवा दूं आपको, ये लिख लीजिएगा आप। अभिषिक्त जो महत्वपूर्ण है मैंने वो लिखे हुए हैं नोटबुक में। अनुषंग, अनुषंग, ठीक है दोस्तों। नेक्स्ट है सुषमा, ठीक है। एक है अब कुछ अपवाद होंगे, मैं वो बता रहा हूं, ठीक है। जैसे कि अपवाद हैं वो लिख लीजिए एक बार आप। अपवाद हैं जैसे कि विसर्ग, ठीक है। दूसरा है अपवाद हमारा अनुसार, तीसरा है विस्मरण, चौथा है हमारा अतिसार। इन्हें हम विसर्ग संधि से भी क्या है, इनको तोड़ सकते हैं दोस्तों, ठीक है ना। विसर्ग संधि से भी हम इनको क्या है, तोड़ सकते हो। तो ये अपवाद हैं, ठीक है ना, अपवाद हैं ये। क्या? विसर्ग, अनुसार, विस्मरण, अतिसार। विसर्ग, विस्मरण, अनुसार, अतिसार, ऐसे याद रख लो। हम विषम को करके देखते हैं, दो एक दो और करके देख लेते हैं, विषम को करके देख लेते हैं। विषम, विषम है दोस्तों, ठीक है। कैसे तोड़ेंगे? वी योग सम में पता चल जाएगा गलत है कि सही तोड़ा है। पता कैसे चलेगा? देखो वह को निकालो, वह में निकला छोटा ई, फिर क्या निकला स, फिर क्या निकला है मैं, ये निकला है कि नहीं निकला। अब ई के साथ ए और आ को छोड़कर कोई भी यहां पर स्वर है और सामने हो स, तो फिर उसका क्या बन जाता है दोस्तों, ये स बन जाता है, प्लस है मैं, इधर है ई और इधर है व, तो अब जोड़ दो, सॉरी, तो अब क्या है, ये मात्रा इसके ऊपर आ जाएगी वी, ये तो दोनों क्लियर हो गए, हो गए ना। आगे है स और इधर है मैं, विषम, ठीक है। सुषमा, सु सुयोग समा, ठीक है। स के आगे क्या निकला? छोटा उ, क्या निकला? स, क्या निकला? मैं, ठीक है। कोई भी अन्य स्वर हो, सामने स हो तो उसका क्या बनता है? ये। तो अब इसको क्या बना देंगे? सु प्लस स प्लस मा, सुषमा। इसी तरह से हमने क्या पढ़ा? अभिषिक्त, तो क्या होगा? अभियोग। अभियोग ये क्या है देख लो, ठीक है, स है तो अलग करोगे तो क्या निकल जाएगा? ठीक है, सिक्त, अभियोग सिक्त, क्योंकि इस स का ही क्या बना है? ये स बना है, जिसे मूर्धन्य स्कार कहते हैं। अनुसंग, अनुयोग संग, ठीक है। तो ये था हमारा रूल आज का पहला। क्या रूल था? ए आ, आपको इतनी याद रखनी है, बाकी आप कर ही दोगे, एक करना सीख लो, बाकी आप खुद कर लोगे, ठीक है। कि स का क्या बन जाता है? मूर्धन्य स्कार। दंत्य स्कार का क्या बन जाता है? मूर्धन्य स्कार। अगला देखिएगा रूल नंबर नेक्स्ट। अब रूल नंबर दो आज का कहता है कि अगर हो यही, क्या इसे बोलते हैं? मूर्धन्य स्कार, ठीक है, मूर्धन्य स्कार क्या बोलते हैं इसको? <coughs> ये मात्रा बड़ी लगी, ठीक है, मूर्धन्य स्कार इसको कहते हैं। अगर इसके साथ, ये मैं एक बार मिनट देता हूं, ठीक है, आपको शॉर्टकट में। अब इधरो ट और इधरो ठ, ये दंत्यस्कार हैं, ठीक है, क्या है ये? दंत्यस्कार हैं। इनको किस में बदलना होता है? मूर्धन्य स्कार में। किस में बदलना होता है दोस्तों? मूर्धन्य स्कार में बदलना होता है। तो किस, सॉरी, दंत्यस्कार जैसे कि तय और थ, कल हमने पढ़ा था, तो ये ट यहाँ और ठ, ये किस में बदल देंगे दंत्यस्कार को? मूर्धन्य स्कार में। ये मूर्धन्य है और तय वाले दंत्य, द, तय, तय दांत से होता है ना, तय थ द, तो ये ठीक है। तय को किस में बदलेंगे? ट में, और थ को किस में बदलेंगे? ठ में, ठीक है दोस्तों। तो आपको ये पता चल गया होगा, ये यहां लिख सकते हो। मूर्धन्य किस में बदलेगा? यार क्या है, बार बार ऊपर नीचे वाला हो रहा है। दंत्य, दंत्य किस में बदलेगा? मूर्धन्य में। कई बार जानबूझ के गलत बोलते कुछ है, लिखते कुछ है, ठीक है। अब उदाहरण देखते हैं अपनी इंपॉर्टेंट उदाहरण जो पेपरों में आई हुई हैं, ठीक है ना, मैं वही लिखवा रहा हूं, वैसे तो किताबों में आप कोई भी पढ़ लेना। पहला आता है हमारे आगे दृष्टि। एक पहले देखो मैं लिखता हूं वरस योग वरष्टि, आप करके देखिए इतने, ठीक है। मैं पहले लिख देता हूं सारे के सारे। पहला है क्या, मैं कह रहा हूं नाश तो कुछ न कुछ है ही, वरष्टि। दूसरा है हमारा षष्ठ, षष्ठ करके देखो रूल से, क्या आप तोड़ सकते हो कि नहीं, देखो करके, ठीक है ना, करके देखो। नेक्स्ट है रूल दृष्टि, दृष्टि, ठीक है। एक सृष्टि भी लिख सकते हो लेकिन मैं नहीं लिखने वाला। एक है दुष्ट, इष्ट लिख देता हूं, दुष्ट कोई जरूरी है क्या, इष्ट। एक लिखता हूं तुष्ट, आप कितने लिख लो, ठीक है। अब हम करते हैं पहला क्या, वृष्टि का, ठीक है दोस्तों। कैसे करेंगे, तोड़ के देखो, कैसे करेंगे, तोड़ के देखो। क्या है ये जो स है, ये जो स है ये किस में बदला हुआ होगा, इस ट में या ठ में। अब हमें इनमें निकालना है इनको, क्योंकि ये अगर ऐसे नाम लिखा हुआ मिलेगा दोस्तों तो ये सोच लेना आपको ये देखना है ये किस में तब्दील था। तो ट अगर है तो वो तय लिखोगे, ठ है तो वो क्या लिखोगे, थ। यहां क्या है दोस्तों, ट है, यहां क्या है, ट। पहले तो लिखो वरिस, हमें ट को बोलना है वरिस, ठीक है। क्या लिखोगे, वरिस, ठीक है दोस्तों। अब प्लस में क्या करोगे, यहां क्या है, ट है, तो ट किस में बदलोगे, तय में। ऊपर मात्रा किसकी है, ठीक है, तो क्या लिख दोगे, ये आधा है, आधा है ना, ये देख लो आधा है, तो ये आधा लगा दिया, वरिस योग ती। अब करके देखो, अब अगर ऐसे मिल गया तो बहुत ही इजी हो गया, क्योंकि आपको तो पता है जब ये मूर्धन्य स्कार हो, सामने दंत्य स्कार है, तो दंत्य स्कार तो किसमें बदलेगा, मूर्धन्य में बदलेगा। तो तय का किसमें बदलेगा, मूर्धन्य का टय में। तय किसमें बदलता है, टय में बदलता है, ये आपको पता है। इधर क्या है, आधा से, इधर क्या है, व्री, ठीक है, आधा टय है, आध ये, और ये एक मात्रा है, ठीक है। तो अब देख लो कैसे जोड़ोगे, वरी लिख दिया, आधा स लिख दिया और ट लिख दिया और ये लगा दी हमारी मात्रा, तो ऐसे बन गया वरिष्ठी। क्या अब हमारा सही हो गया ना, ये ऑटोमेटिक आ गया। षष्ठ में कैसे करोगे, सस स योग स, आप देखो सस ऐसे है दो, फिर क्या है, ठ है। अब आपको पता है दोस्तों ठ निकला, वो ठ किससे बना, थ से बना है, क्योंकि मूर्धन्य स्कार है, तो यहां मैं मुझे लिखना चाहिए थ। अब थ लिख दिया, थ लिखने के बाद मैं क्या करूंगा, थ को बदलूंगा ठ में। किस में बदलते हैं, ठ में। इधर क्या बचा, आधा स, इधर क्या बचा, पूरा स। तो अब जोड़ दो दोनों को, स स और फिर ठ। क्लियर मेरी बात, सस योग थ। दृष्टि, अब मैं सारे सारे नहीं कराऊंगा आपको, खुद करो कुछ। दृष्टि का क्या होगा, कैसे होगा, दृश्य योग तय किसमें बदलता है? तय में। तो दृश्य योग ती क्या होगा? दृष्टि। इष्ट है तो इस योग, इस योग ती, टै को ती में बदल दो। तुष योग, तुष योग थ, ठीक है। इस तरह से दोस्तों सारे हमें करने हैं। दुष्ट का, दुष्ट का भी देख लो, दुष्ट तो दुष योग टै किसमें बदलता है दोस्तों? तय में। दुष योग तय, दुष्ट, ठीक है। तो ऐसे हमें करना है, बहुत इजी है, मुझे लगता है आपको समझ में आ गया होगा। अब नेक्स्ट रूल देखते हैं हमारा, आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट रूल पर। उद, ये है दोस्तों उपसर्ग। क्या है? उपसर्ग। रूल नंबर आज का तीन नंबर। उद उपसर्ग हो प्लस हो दंत्यस्कार, कौन सा है ये? ठीक है, तो जो दंत्यस्कार है दोस्तों इसका तो बन जाएगा उत, क्योंकि द का क्या बन जाएगा? तय बन जाएगा। द का क्या बन जाएगा? तय। उ तो है ही और ये तय बन जाएगा, ठीक है। लेकिन इस स का क्या हो जाएगा? लोप। इस स का क्या हो जाएगा? लोप हो जाएगा दोस्तों, ठीक है। अब आप समझिए हमारे उदाहरण से। पहला उदाहरण है उत्थान। क्या उदाहरण है? मैं तीन उदाहरण लिखता हूं। उत्थान। दूसरा उदाहरण है मेरे सामने उत्थित, जो अच्छे अच्छे इंपॉर्टेंट है वो लिखवा रहा हूं, उत्थित। और तीसरा है उत्थापना, उत्थापना, ठीक है। तीन उदाहरण हैं, क्या है? उत्थान, उत्थित और उत्थापना। अब देखो तोड़ना कैसे है, ठीक है। अब तोड़ना क्या है? तय है ना, देखो उत है ना, उत, उत का उद बनाना है, ऐसे लिखा हुआ मिला तो ये जो तय है ना, आधे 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 वाले, इसका क्या बना दोगे? द बना दोगे। तो क्या देखो अब उद आधा बनाना है, उद योग, उद्योग। अब देखो इसमें क्या लोप हुआ हुआ स, स लोप है तो आपको स जोड़ना है, ठीक है। और कैसा स्थान, क्योंकि स्थान ही होगा, उद्योग स्थान। दूसरा है उद्योग स्थित, उद्योग स्थित। और तीसरा है उद्योग स्थापना, उद्योग स्थापना, ठीक है दोस्तों, कितना आसान है ना, सारे रूल बताए रहे हैं, मैं आपको अपवाद भी बताऊंगा, सारी चीजें। अब एक को करके देख लेते हैं। द को किस में बदला, तय में। द को किस में बदला, तय में। और इधर हमारा क्या बच गया, उ। इधर स है, स का लोप हो गया, बचा क्या, थान। बचा क्या है, थान। ये क्या होता है दोस्तों, लोप हो जाता है। क्या हो जाता है, लोप। तो क्या बचा, थान। क्या होगा, आधा पूरा उ, आधा तय और थ न उत्थान। ये लो उत्थित का इसी तरह से आप इसी का कर सकते हो, तय बना सकते हो। ठीक है, स का लोप करो तो उ आधा तय, और फिर स का लोप करोगे तो क्या बनेगा, बचेगा थ, ई की मात्रा, ये लो उत्थित। ठीक है, इसी तरह से इसका तय बनाओगे, इधर थ का लोप करोगे तो बचेगा थापना, तो क्या लिख जाओगे, उत्थापना, उत्थापना यानी उत योग उदयोग स्थापना। ठीक है दोस्तों, आपको ये रूल भी पसंद आ गया होगा और समझ में भी, क्योंकि ज़्यादा मुश्किल सिस्टम इसमें है नहीं। अगला देखिएगा, बहुत अच्छे वाला नेक्स्ट रूल हमारा रूल नंबर फोर करेंगे हम अब। देखिए रूल नंबर फोर है क्या आज का, जितना भी हो कोई बात नहीं, आप अपने कोई भी स्वर हो, कोई भी स्वर, ठीक है, कोई भी स्वर हो, प्लस हो छह, क्या हो दोस्तों, कोई भी हमारे सामने अगर आता है, क्या स्वर आता है, तो यहां पर आप ध्यान रख लेना एक चीज का, वो है कि जब कोई भी स्वर होता है हमारे सामने तो च जो है उसका आगम हो जाता है। आगम मतलब आ जाना, तो क्या आ जाएगा, च का आगम होगा। क्या होगा, च का आगम। ठीक है, उदाहरण देखिएगा एक बार, च का क्या होगा, आगम होगा। ठीक है, उदाहरण आच्छादन, आच्छादन एक पहला। दूसरा है परिच्छेद, परिच्छेद। ठीक है, तीसरा है छत्तर छाया, छत्तर छाया। ठीक है, एक है विच्छेद, विच्छेद। ठीक है, और वृक्ष छाया, वृक्ष छाया। ठीक है, मैं जो मुश्किल मुश्किल है वो सारे लिखाऊंगा। तरु छाया, तरु छाया, ये लो इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट। ठीक है, अब मेरा ध्यान से सुनिएगा, आपको करना क्या है, लाल पेन ले लेता हूं मैं एक बार। ठीक है, आपको च का आगम करना कहाँ है, देखो ये स्वर है ना, ये छह है, इन दोनों के मध्य में, कहा, इन दोनों के मध्य में हमें क्या करना है, च का आगम, आगम।
ठीक है दोस्तों, आगे बढ़ते हैं और लिखते हैं। हमारा पहला उदाहरण लिख लिया, सॉरी। आच्छादन करना क्या है, ऐसे लिखेगा तो मिटोना है, च च खत्म करना है। आ, च का क्या करना है, विलोप करना है ना, विलोप करना है ना च का, किसका, च का। देखो सभी में च च च है, देखो इधर क्या है, इधर च है, ठीक है। इसमें भी है, ध्यान रख लेना, चाहे मैंने लिख नहीं पाया मैं, ठीक है। तो सभी में क्या है, च है, देखो, ठीक है। इनका विलोप करो एक बार, कैसे, आ, पहले स्वर देखना है, स्वर है, स्वर देखना है, स्वर से तोड़ो आ, ठीक है, योग छादन, आ योग छादन, ठीक है दोस्तों, ये लो आ योग छादन। इस तरह से हमारा क्या बन गया पहला, ठीक है। अब देखिएगा क्या हमारा था कि अगर कोई स्वर हो और फिर आगे क्या हो, छह हो, तो क्या आगम हो जाता है इनके बीच में, छह का आगम हो जाता है, ठीक है दोस्तों। इसी तरह से हम क्या करेंगे देखिएगा, क्या करेंगे, आ, अब जोड़ दो आ, आधा च और फिर छा अर्दन, ये लो पहला रूल। दूसरा परिच्छेद, परि ई आ गया, परियोग छेद, च को निकाल दो बस, परियोग छेद। क्यों? क्योंकि पर के आगे बचा है छोटी ई, प्लस आया छह छेद, और छह है इधर ई है, तो इनके बीच में च का आगम हो गया, इसीलिए हमने परि और आधा च और छेद, ठीक है दोस्तों, परिच्छेद, परियोग छेद, छत्तर छाया, छत्तर योग। अब इसमें देखो एक कहां से आया, देखो छह, फिर है छह के आगे है तय, ठीक है, छह के आगे क्या है तय आधा, फिर है र, और र में क्या निकला, आधा करोगे तो ए, और फिर क्या निकला छाया। ये ऐसे होगा दोस्तों, ऐसे समझो इसको, ये समझाने वाली भी चीज आ गई समझ में। अब देखो ए के आगे और छह सामने है, कोई भी स्वर होगा तो क्या निकलेगा, च निकलेगा, ठीक है। अब देखिएगा ये आधा हुआ, अब पूरा करके देखो छह, इसको समझाता हूँ, छह फिर तय, तय कैसा है आधा, तय कैसा है आधा, ठीक है, ऐसे आधा है ये, ठीक है, आधा है तो हम पूरा कर नहीं सकते क्योंकि ये भी आधा हो गया, आधा हो गया, लेकिन र तो पूरा होगा ना, र तो ए, र में क्या मिल जाएगा ए, तो फिर ये क्या हो गया, अब पूरा हो गया, तो इसलिए इसमें पूरा इसमें आ गया छत्तर और फिर च, ठीक है, आधा, और फिर ये पूरा छत्र छाया। ठीक है दोस्तों, इस तरह से। वृक्ष छाया का क्या होगा? वृक्ष, वृक्ष योग छाया, इसमें भी ए है, ठीक है। और इसी तरह से ये सेम यही कंडीशन है। तरु योग, इसका क्या हो जाएगा? तरु योग छाया, चाय को हटा के अलग अलग लिख दो। ठीक है दोस्तों, ये था हमारा रूल नंबर नेक्स्ट। इसके बाद देखिएगा क्या होता है, <coughs> विच्छेद का क्या होगा? वी योग छेद, वी योग छेद, ई के आगे है, देखो वी योग छेद। नेक्स्ट है हमारा निरुपसर्ग। नेक्स्ट हमारा है रूल नंबर कि अगर आ जाए निर और ये है उपसर्ग, क्या कहलाता है? निरुपसर्ग है। ठीक है दोस्तों, निरुपसर्ग आए और इसके बाद क्या है? र है ना, इसके बाद आप देख सकते हो क्या है, र है। ठीक है, अब निर का क्या करना है ध्यान रख लेना, जो र है उसका क्या हो जाएगा? लोप। मैं रेड पेन से लिखता हूं, र का क्या हो जाएगा? लोप हो जाएगा। ठीक है, और जो न है दोस्तों, जो न है ना, जो न है वो क्या बन जाएगा? न के साथ बड़ी ई की मात्रा, देखो इसको तोड़ के देखो क्या लगता है, न योग ई। ठीक है, न योग ई निकला ना, तो इस ई का आपको क्या बना देना है? बड़ी ई बना देना है। क्या बना देना है? बड़ी ही। क्या बना देना है? बड़ी। अगर मैं कहूं शॉर्टकट में, शॉर्टकट में कहूं तो ये जो नी है वो क्या बन जाएगा? अगर हम शॉर्टकट में लिखें इसको तो क्या बन जाएगा? ये नी बन जाएगा। ठीक है, मेरी बात समझ में आई। अब उदाहरण देखिए, इसका पहला उदाहरण। ठीक है, जैसे कि नीरव, नीरव उदाहरण पहला आप पहले खुद करो, नीरव मोदी नाम सुना होगा आजकल, एक तो ये उदाहरण है। दूसरा नीरस, नीरस ऐसे समझ में आएगा आपको। तीसरा है नीरज, नीर सॉरी नीरज, और चौथा है नीरोग, चौथा है नीरोग। इन्हें हम विसर्ग संधि से भी तोड़ सकते हैं, वो विसर्ग संधि आएगी दोबारा बता दूंगा। तो हमारा क्या है, ये नहीं बना हुआ है कि नहीं बना हुआ? देखो सारों में, यार क्या बात करते हो, सारे एक सही लिख रहा हूं, बेवजह के गलत लिखा गया। ठीक है, सारों में क्या है, नी के आगे, न के आगे बड़ी ई की मात्रा, तो हमें अब इसका मतलब क्या हुआ, छोटी ई की मात्रा करनी है, करनी है कि नहीं करनी? छोटी ई की मात्रा करनी है, तो ये लो छोटी ई की कर दी, प्लस क्या करना है, निर। ठीक है, क्या है, नीरव है कि नहीं है, निर्योग रव, निर्योग रव, ऐसे कैसे अब समझ में आएगा आपको। आपको ध्यान, ओ सॉरी दोस्तों, तरीका बताऊं, इस नीर को लिख दो और जो भी ये वह लिख रहे हो इसके साथ एक है र और जोड़ दो। क्यों? क्योंकि ये रह तो है ये, ये रह तो है ये वाला, लेकिन इसके साथ हमने एक नी के साथ र और था लोप, वो लेकर आना है। तो नी के साथ र जोड़ के और फिर ये र लिख दो, नी के साथ एक र और जोड़ो फिर रस लिख दो, नी के साथ र जोड़ो और रज लिख दो, नी के साथ छोटा नी लिखे और रोग लिख दो। जैसे कि सभी का लिखता हूं मैं, इसका क्या लिखा, ये छोटा नी लिखा, इसके साथ र जोड़ दो, फिर क्या लिख दोगे, बचा हुआ रस लिख दो। तीसरा है नी, फिर र योग करेंगे रज लिख दो। इसी तरह से नी र लिखा, फिर लिख दो रोग, ये लो सारे के सारे हो गए। अब हम क्या करना है, देखो ये करोगे तो आप क्या बचेगा, नी न बचा, इधर क्या है छोटी ई की मात्रा, छोटी ई की मात्रा है ना, आगे क्या बचा र, प्लस क्या है, प्लस क्या है र व, यही है दोस्तों। ठीक है, हमारा रूल क्या कहता है कि जब भी ये दोनों आए, निर निर जब भी कभी आए तो ये र क्या होता है, ये क्या होगा, लोप हो जाएगा। क्या हो जाएगा दोस्तों, लोप। और इसका क्या बन जाएगा, इस ई का बन जाएगा बड़ी ई, क्या बन जाएगा बड़ी ई। तो क्या बना नी, इसका ल, इसका क्या हो गया र। ठीक है, अगर शॉर्टकट में देखो, शॉर्टकट में देखो तो नीर जब भी कभी नीर आता है तो ये जो न है वो क्या बन जाता है, नी बन जाता है। न क्या बन जाता है, नी बन जाता है। इसका लोप करके ऐसे बोल के देख लो। तो इसी तरह से हमारा पीछे वाला था। ठीक है दोस्तों, लाइट चली गई है, लेकिन माफ़ी चाहूँगा इसके लिए मैं आपके बीच में डिस्टर्बेंस हो रही है, तो एक बार देख चेक कर लेता हूँ मैं, साफ वीडियो आ रही है कि नहीं आ रही। बिल्कुल आपको दिख तो रहा है। तो इस तरह से हमें ये करने हैं। ठीक है, नेक्स्ट रूल करते हैं। इसी तरह से एक और उदाहरण है दोस्तों, दुर का, दुर उपसर्ग भी है एक, सेम वही कंडीशन है, सारा वही रूल है। जैसे कि दुर उपसर्ग है, मान लीजिए दुर उपसर्ग, ये क्या है, उपसर्ग है। ठीक है, दुर उपसर्ग जब भी कभी आए दोस्तों और उसके साथ क्या मिले, वही आ, सेम वाला रह, तो आपको क्या करना है, ये रह तो कर देना है लोप और इसका बना देना है बड़ा दू। सेम वही बात है, क्या बना देना है इसका, दू, ऐसे बना देना है। ठीक है, तो कैसे उदाहरण देखिएगा, पहले मैं उदाहरण लिखता हूं कुछ एग्जाम्पल, जैसे दुराज, दुराजा और दुरस। दुराज, दुराजा और दूरस। अब आपको नहीं करना आता मान लो, तो पहले इस दू को अलग लिखो, लिख दिया, एक बार लिख के देखो, प्लस लिख दिया राज, मान ले ये है तो गलत है, लेकिन हमने क्या किया था, ठीक है, ये देखो क्या है, दुराजा था, ठीक है, इधर दुराजा है, इधर दुरस है, ठीक है ना। दुर जब भी कभी आता है तो उसका क्या बन जाता है, दू। जैसे हमने क्या किया था नीरव का, नीरव अभी किया था ना, देखो नीरव, ये सॉरी ऐसे लिखा जाएगा, ठीक है, लाइट आ चुकी है, दूरस, ठीक है, दुराजा, दुराज, ठीक है दोस्तों। तो मात्रा हमेशा क्या लगती है, बड़ी लगती है। अब ये है ऐसे मान लो, अब आपको ये पता है कि ये कैसे बना, ये ऐसे बना, ऐसे बना दू, और इनके साथ कुछ लोप हुआ था, वो क्या था, इसके साथ रह जोड़ दो बस, दूर, इसके साथ क्या जोड़ दो, रह जोड़ दो, और आगे लिख दो राज, दुर्योग राज, ठीक है। तो ऐसे हम करेंगे, छोटा लिखा दुर, फिर लिखा राज। अब आपको पता है कि दू का तो बन जाता है ये, और र का हो गया लोप, आगे बचा राज, और अब इनको जोड़ेंगे तो क्या बन जाएगा, दुराज। इसी तरह से इसका क्या होगा, दुर्योग राजा। इसी तरह से सामने वाले का क्या होगा, दुर्योग रस, ठीक है। उम्मीद है आप इस तरह से आप कर लोगे। एक मैं और करवा देता हूं, जैसे कि दूरव, ठीक है, एक क्या है, दूरव है दोस्तों, ऐसे, तो इसका क्या हो जाएगा, दुर्योग रव, ठीक है। इस तरह से हमें ये करने हैं। नेक्स्ट रूल देखिएगा, अब ज़्यादा नहीं रहे हैं, एक आधा रूल हमारा और रहा है। अब देखिएगा न, ठीक है, प्लस ऐसे लिख देता हूं मैं, न प्लस कोई भी शब्द हो, कोई भी शब्द, ठीक है, का संयोग हो, मतलब जुड़ता हो, ठीक है, संयोग, ठीक है, कोई भी क्या हो, न हो, कोई भी शब्द का संयोग हो, तो क्या है दोस्तों, न का जो है वो क्या हो जाता है, लोप हो जाता है। क्या हो जाता है न का, न का क्या हो जाता है, ये ठीक चल रहा है क्या? नहीं तो ये तो मोटा चलता है। न का क्या हो जाएगा? लोप। अब एक बात, एक लाइन लिखता हूं मैं, वो आप भी लिख सकते हैं। यदि, ठीक है, क्या लिखोगे? यदि प्रथम शब्द का, यदि प्रथम शब्द का अंतिम वर्ण न, अंतिम वर्ण क्या हो? अंतिम वर्ण, अब एक बात सुन लो, ये ये न होना चाहिए। क्या होना, मैं ऐसे लिखता हूं, ये न, न कैसा है? स्वर रहित, स्वर रहित, स्वर रहित होना चाहिए, ठीक है। क्या हो? स्वर रहित न हो तो न लोप हो जाएगा। स्वर रहित न हो, न हो तो क्या है? अंतिम वर्ण न हो तो न लोप हो जाता है, लोप हो जाता है, ठीक है। चाहे क्या हो, कोई भी शब्द आगे हो, कोई भी शब्द हो, न कब होगा? जब स्वर रहित होगा। जब क्या होगा? स्वर रहित होगा। अब देखिएगा दोस्तों उदाहरण, जैसे युवावस्था, युवावस्था में क्या बोलते हैं हम? युवावस्था, उदाहरण देखिएगा दो तीन पहले। युवावस्था, एक है प्राणी मात्र, एक है प्राणी मात्र, ठीक है, एक है प्राणी विज्ञान, एक है प्राणी विज्ञान, ये विज्ञान होता है, ठीक है ना, विज्ञान नहीं होता, प्राणी विज्ञान, ये करके देखिए आप सारे। एक है स्वामी भक्त, स्वामी भक्त, ठीक है दोस्तों, स्वामी भक्त, और एक है स्वामी भक्ति, ये तो खैर सेम सही है। आत्महंता, एक है हमारा आत्महंता, और एक है समयोग न्यासीन प्लस वर्ग। एक मैं ऐसे लिखता हूं फिर इसको समझाऊंगा। समयोग न्यासीन योग वर्ग, ठीक है दोस्तों, ये है, ये जोड़ के बताऊंगा मैं आपको कैसे बनाना है। अब ले लेते हैं ये पेन। पहला क्या है?
पहला क्या है दोस्तों? युवावस्था, ठीक है। तो बात आई कि न का लोप हुआ इसमें, न का लोप हुआ है, कोई भी शब्द का संयोग हो चाहे, लेकिन न कैसा होना चाहिए? आधा। तो इसमें क्या होगा? युवन योग अवस्था, युवन योग अवस्था, ठीक है दोस्तों, युवन योग अवस्था। इसमें देखिएगा ये क्या है? आधा न है, आगे चाहे कोई भी शब्द हो कोई फर्क नहीं पड़ता। तो ये क्या हो गया? लोप हो गया, और इसलिए क्या बन गया? यू व, और आगे क्या है? ए है, ए और ए, व के अंदर अगर मैं देखूं तो ए निकलता है, क्या निकलता है? ए निकलता है, और आगे क्या है? अवस्था। अब ए और ए मिलकर क्या बनते हैं? आ बनते हैं, तो इसलिए क्या निकलेगा? यु वा व्यवस्था, इस तरह से। इसी तरह से प्राणी मात्रा, अब इनका करके देखना है तो आप ऐसे करके देख सकते हो, प्राणी और आगे न जोड़ दो बस, प्राणी ने योग मात्र। इसी तरह से इसका करोगे तो क्या होगा? प्राणीन योग विज्ञान। इसी तरह से इसका करोगे स्वामिन योग भक्त। इसी तरह से इसका करोगे तो आत्मन योग हंता। इसी तरह से इसका करके देखो, एक मिनट, ये तो करके ही दिखाऊंगा मैं, करके क्या देखो। अब क्या है? सम योग न्यासीन। अब इसको देख लो, ये तो कर ही रखा है, बनेगा क्या वो भी देख लो। स और इधर क्या है? मैं है, और कैसा? आधा, ठीक है। इसमें क्या है, ध्यान से देखिएगा, आधा क्या है? मैं है, ठीक है। सम सम योग न्यायसीन, तो ये क्या हो जाएगा? इस तरह से ये शब्द इसका बनेगा, ठीक है दोस्तों। एक और लास्ट देखिएगा, री रे और स हो, लास्ट है आज का रूल। क्या हो? री हो, रे हो और स हो, ये चीजें हो, ठीक है। इनके बाद हमारा क्या आ जाए? न आ जाए। इसके बाद हमारा क्या आ जाए? न आ जाए दोस्तों, तो न का बन जाता है अणे। ये है वो व्यंजन संधि। रामायण वाला पढ़ा था क्या आपने? क्या है रामायण का आपने पढ़ा था? री रे और स के बाद कभी भी आ जाए न तो उसका क्या बनेगा? अणे। अब उदाहरण देखिएगा।
जैसे कि कृष्ण, उदाहरण देखिएगा, कृष्ण एक उदाहरण है हमारा तृष्णा, एक उदाहरण है हमारा शरण, एक है हरण और एक है शरण। अगला है पुराण तृष्णा ऋण, पुराण तृष्णा और ऋण, ठीक है। एक है नारायण और एक है रामायण, इसे दीर्घ संधि माना जाता है वैसे। एक है विष्णु, माना इन्हें क्या जाता है, दीर्घ संधि माना जाता है रामायण को, ठीक है। कभी व्यंजन संधि मत सोच लेना, लेकिन इसमें देखो प्रधान संधि भी होगी और इसमें क्या है, इधर चेंज होगा लास्ट में, तो क्या होगा वो, एक प्रधान संधि एक गुण संधि। तो किसका उदाहरण होगा, ये गुण संधि का। पहले रामायण को देखते हैं। रामायण, राम योग अयन, ठीक है दोस्तों, ये संधि होती है इसकी। लेकिन हमें सीखना क्या है, देखो न से पहले, न से पहले कहीं पर भी क्या हो, र हो या स हो या री हो। अब देखो भाई इसमें र या री या क्या है इसमें, देखो है क्या कुछ, ये देखो र इधर है, हो गया ना, इसीलिए इसका क्या बना, रा, ए और ए मिलकर क्या बने, रामायण। कैसे बनते हैं देख लो, रा को अलग किया, रा को अलग किया, मैं को आधा किया, मैं में से निकाला तो निकला ए, इधर निकला ए, प्लस निकला यन, ठीक है। ए और ए मिलकर क्या बनेंगे, आ। लेकिन एक रूल ये कहता है कि न, इधर बचा ये, इधर बचा मैं, इधर बचा रा। अब रूल एक ये भी कहता है कि अगर न आ जाए और उससे पहले कोई र हो या फिर री हो या स हो तो न का क्या बन जाता है, अण बन जाता है, ठीक है। तो इसलिए अब इसको जोड़ो, रा, फिर इस मैं को पूरा लिखूंगा तो ये ए इसमें आ जाएगा राम, ये बच गई आ की मात्रा तो ये लगा दी रामा, फिर ये आ गया और फिर अण आ गया, ठीक है। इस तरह से हम इसको करेंगे। कृष्ण, कृष्ण, अब देखिएगा कृष योग न, कृष योग न, क्या ये स नहीं आया दोस्तों, क्या ये स नहीं आया? देखो आधा है ना, ये लो कृष, तो इसीलिए इस न का क्या बना, अण। क्यों? क्योंकि इधर क्या है स, इधर क्या है आधा स, और इधर क्या है क्री। अब इसको जोड़ के देखो, क्री स और न, अण, कृष्ण। इसी तरह से क्या होगा, त्रिश, योग ना, इसी तरह से हर योग न, इसी तरह से सर योग न शरण, इसी तरह से पुर पूरा योग न, पूरा योग न, इसी से त्रिस योग ना, री योग न, नारायण का इधर से देखा था राम योग अयन, तो इसी तरह से क्या होगा? नारायण, नार योग अयन, नार योग अयन, ठीक है, ये सेम वही है। विष्णु का विष योग नु, विष्णु का क्या होगा? विष मतलब जहर, और फिर होगा नु, तो इसीलिए न का क्या बना? अणु, क्यों इधर से है, तो इसलिए हमने क्या कर दिया? विष्णु। ठीक है दोस्तों, उम्मीद करता हूँ आपको ये हमारी व्यंजन संधि का चैप्टर अच्छा लगा होगा। पसंद आया तो लाइक सब्सक्राइब जरूर करें। अगली वीडियो में हम फिर हाजिर होंगे। धन्यवाद।